इसकारे क्रम के पुर्ण्यार जखें श्री केवल चंद जैन, राजीज जैन, एडवोकेट निर्मल कुमार जैन, सिविल इंजीनियर परक जैन, वास्तुविद एवं समस्त मिठ्या परिवार कटरा बाजार ललितपुर दया भावना फाउंडिशन, जिसके नाम में ही छिपा है दया का स्वरूप, जिसके अंतरगत आचारे श्री विद्या सागर जी महामुनिराज के मंगल आशीरवाद, एवं मुनिश्री 108 अविचल सागर जी महराज की पावन प्रेरणा से संचालित हो रहा है भारत का सर्वश आचारे विद्या सागर गउ उपचार अस्पताल एवं भगवान श्री राम पक्ष्टी उपचार अस्पताल, ग्वालियर जहासी हाइवे से 110 किलोमीटर, जहासी कानपुर हाइवे, जहासी टीकमगड हाइवे, जहासी शिवपुरी हाइवे, जहासी ललितपुर हाइवे पर गायल, जखमी, बीमार, दुरघटनाग्रस्त गायों का एवं अन्य पशुपक्षियों का उपचार एवं संरक्षन का कार्य फाउंडेशन द्वारा किया जा रहा है। फाउंडेशन का भारत की प्रतीक चार लाइन, छे लाइन एवं अन्य राष्ट्रिय महामारगों पर प्रतीक डिर सो से दो सो किलोमीटर के अंतराल पर आचारे विद्यासागर गौउप चार अस्पताल संचालित करने का लक्षे है। आप भी दया भावना फाउंडेशन द्वारा किये जा रहे सराहनिय कारे में आर्थिक सायोग अवश्य प्रदान करें। कि अगर मान लिजी आप जिस त्री से जिस पुरु से प्रेम करते हो खावो में खयालों में रधय में आतडियों में किड़नी में हार्ट में कलेजय में फेपड़े में धारन करके बैटे हो अगर मान लिए वह मनुश्योंनी में नहीं होता तो क्या कुमारे बैटे रहते है कि आपका जो पती है आपकी जो पत्नी है जिसका प्रेम करने का दावा आपका दिमाग करता है मानली जो मनुष्य योनी में नहीं होते अभी त्रियंज गती में कहीं होते अभी उसका मनुष्य शरी में प्रवेश नहीं होता तो आप क्या कर लेते कुभारे बैटे रहते इंत तक कामवासना से प्रेम करते हो यह तभी तक संभव है और जिस पुरुष ने अपने शरीर के अंदर चारित्रमोनी के कर्म के प्रेणा से भी हो चाहे किसी से भी हो अपनी कामवासना से ही प्रेम करना बंद कर दिया और अपनी शरीर की उत्बन होने काम वासना से दुखी हो बैटने लगा मुझे एक बात बताओं क्या वो पूरुस क्या वो अस्तरी खिसी अनिस्त्रीय और अनिपूरुस से प्रेम करबा पाएगा कभी जो दुखी हो कर बैटा है क्यों मेरे अंदर बार-बार काम भावनावत पनुती नहीं होना चाहिए मैं परिशान हो इससे मुझे नहीं चाहिए यह वो दुखी हो के बैटा जीवन बर तो दुखी जीव है जिस चीज से वो उस चीज की पूर्ती करने के लिए सामनी की वस्तु कैसी करेगा तो इसलिए यह खयाल दिमाग से निकालो कि मुझे कोई स्ट्री का मोँ चोड़ना है पूरुष का मोँ चोड़ना है कहीं लोग इसे ताक में बढ़ते हैं तुम्हारा ना मकान ना जमीन ना जायदाथ ना पैसाण न पत्नी किसिंसे तुम्हारा कोई मош नहीं है तुमारा सबसे ज़्यादा मोह है अपने अंदर के कामवासना से अपने अंदर जो लोग भुद्पन होता है तो मुझसे प्रेम करते हो अपने अंदर की तुरुषना से तुम्हें प्रेम है अपने अंदर के भोग भुद्धी से तुमारा प्रेम है मेरे अंदर भी बहुत भोग भोगने की विचारतपन होते है लिकिन मैं उससे दुखी हूँ मैं उससे परिशान हूँ मेरे भी कर्म के उदय में आहार कर लो, पानी पिलो, ये कर लो, वो कर लो, ऐसा कर लो, ये खाया लाता है और मैंने जिनिंदर्वान की वाहनी को सुन करके उससे दुखी होना चालो किया मेरे पास भी आठ कर्म है, आपके पास भी आठ कर्म है अलग-अलग थोड़ी ना ये सिंटम से है मैं मेरे कर्म की प्रेना से जो भी दुरभावना उत्पन होती है जिसके लिए भगवान ने मना किया है मैं उन चीजों से दुखी होकर के बैठने का अभ्यास करता हूँ रोज बेवज़द दुखी होकर के बैठता हूँ तो ये खयाल छोड़ दो कि मुझे कोईसी पत्निकार पत्नी का मोह नहीं छोटा जाता बहुत दिन से साथ रह रहे इसके लिए राग हो गया बहुत अच्छे लगते है ये सब मिथ्या परिभाशा है तुम्हे किसी की जिंदा रहने से किसी के मरने से किसी के मनुशूने से किसी की स्थरी से तुम्हे कोई लेना देना नहीं है कोई लेना देना नहीं तुमारा किसी भी आत्मा का कोई किसी से कोई लेना देना नहीं है सब लोग कान खुल करके सुन लेना सब को अपनी कामवासना से अपनी क्रोध से प्रेम है अपनी मान से प्रेम है अपनी अंदर मायाचर से प्रेम है अपने अंदर के लोव से प्रेम है अपने अंदर के हर दुर्गुन से हम प्रेम करते है तुम उठ करके खड़े हो करके मुझे बोल के दिखाओ तुम अपने अंदर के क्रोध को बहुत प्रेम नहीं करते है तुम्हें अपने अंदर से वो अपने अंदर पनप रहा है नश्ट कैसे होगा तो कोई विवाहन बिना की ये जीवन जीने से कोई कल्यान नहीं होता आपको अपनी काम वासना से दुकी होकर के बैठे बिना कभी किसी का कल्यान नहीं होने वाला चाहे घर में बैठके करो चाहे सादू बन करके बैठो आपको आदेश तो एक ही दिया गया है यह कहने में आता है कि हम ग्रहस्त है लेकिन आप ध्यान से जिनिंदर बवान की वानिक और शब्दों को पढ़ लो आपको भी आग्या मिल चुकी है आपको भी अपने शरीर के अंदर उत्पन होने वाल हाली है इसलिए तुम अगर यह सोच रहें कि तुम किसी और श्री के और पुरुष के और मकान जमीन जादात के मोह होने के कारण तुम वहां बैठे हो तो भूल जाओ तुम अपने अंदर के दुर्गुनों के मोह में बैठे हो तुमें अपने अंदर जो दुर्गुन उत् कि वनुगा तो मेरे अंदर छो काम वस्त नंगा न उत्मन होती है घृर्णा उत्मन होती है तुरुसना होती लालच पायद 해도 होता है फिर मैं वह जाकर कि उसका मजा लूंगा इसका डर लगता है इसलिए व्यक्ति सन्यास नहीं लेता समझ में आ रहा है और कोई कारण हो तो बताओ तुम्हे कोई मना नहीं कर रहा है न तुमारी मान नहीं मना किया न पती नहीं मना किया न पत्नी नहीं मना किया न पत्नी नहीं मना किया आज के बाद तुम मेरी पत्नी बनके रहना, तुम्हें दोबार का भोजन, कपड़ा, सोना, चांदी, धिरे, जवारत, जो चाहे मैं दे दूँगा, फिक है, पहले से दे दूँगा, तुम मेरी पत्नी बनकर के जिवन बर रहोगी, लेकिन अपने क्रोध को नश्ट करो, अप मारे लिए ब्रहमचरी के साथना करने करें, चल, कर, मैं तुझे निर्मोही बनने के लिए कह रहा हूँ, बनो, बनो निर्मोही, इनको कहो जाहां करके आज, फुल परमिशन दे दो, निर्मोही बनो, छमावान बनो, दयावान बनो, सरल सुवाई बनो, मर्दु ब्रचन बो बनो परुपकारी बनो शांत रहने वाले बनो बनो मेरी पत्नी बन करके मेरे साथ जीवन बर रहो और बन के दिखाओ तुम्हें भोजन मिलेगा कपडा मिलेगा सोना मिलेगा चांदी मिलेगी तुझी बिमारी का इलाज होगा सब मिलेगा तुझे अपनी रदय को अपनी बु बोलो जांकर के आज सब लोग सबी लोग बोलना अज इतने पूरुशन है सब लोग बोलना बार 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 चावल चेट के पूजा गुड़ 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 बरिस घर में रहो, मेरा पती बन करके जीवन बरिस घर में रहो और करो इस वीज़ाइप्राफ्त, है कूई तयार हाथ उप उठाए कौंसे साधना, कौंसे तपरशा की बात कर रहे हो, कौंसे सन्यास की बात करते हैं आपको क्या लगता है जो सादू बन करके बैटे हूँ कोई मुक्स जा रहे है आपको क्या लगता है जो घरगरशनी में बैटे हूँ कोई स्वर्ख जा रहे है वो वहाँ बैट करके आनंद ले रहे है यहाँ बैट करके आनंद ले रहे है इसलिए ध्यान रखना आप पुछ करके ओट खोल करके बुड़ बुड़ करते हैं ताकि लोग अगल बगल के जान सके कि हम कुछ बढ़ा रहा है कुछ बढ़ा रहा है हम धर्म कर रहे हैं बिना दिखाए तो कलेजों को ठंडगे नहीं मिलती पल बर तो इसलिए यह काम भाहना से दुखी हो करके कब बैठ होगे कभी जीवन में किसी कोने में बैठ करके आपको कभी ऐसा लगा यहार मेरे अंदर अदर कितनी काम वासना पाईदा होती कितना दुसरे के शरीर का करशन पाईदा होते है और पर्यशान हो गया मैं से कभी बैटे हैं दुनिया के दुखों से दुखी होके बैटे वो जूटे दुख है जैसे जूटे भगवान होते हैं सच्चे भगवान होते हैं ऐसे दुख भी सच्चे और दुख भी जूटे होते हैं और सच्चे भगवान कोई से दुखों को नश्ट करते हैं सच्चे दुखों को नश्ट करते हैं जूटे दुखों को नश्ट करने के गैरेंटि भगवान ने कभी नहीं लिए ये उसका मतलब था दुखी हो के बैठो बैठ जाओ दुखी हो करके कभी कोने में बैठ करके घर के कमरे में काम करते करते दुखी हो जाओ तो उसके बाद चुदारोग विनास्ट भगवान कहते है कि भई ठीक है जीवन है चलेगा तो भोजन से बिना भोजन के थोड़ी कोई जीवन चलेगा मुनियों के लिए तो कौन सा भोजन छुडवाया लेकिन भगवान कहते है फई तड़ा दुखी होके बैठ जाते है अपनी भूख से दुखी होना मुझ में कितनी भूख लगती है कितनी प्यास लगती है कितना भुकड़ो मैं क कितना खा रहा हूं है, कबसे खा रहा हूं है, कबसे खा रहा हूं है, और जो विक्ति अपने भूख से दुखी होके बैठता है, और तब वो उपवास करता है, अंशन करता है, अवमोदरी करता है, उर्तिपरसंक्यान करता है, रस परित्या करता है, तब उसकी वो चारो साधन भोजन से जुड़ी हुई फली भूत होती है साक्षात आखों के सामने फल दिखने लग जाते है आपको भोजन नहीं छोड़ना आप प्रासुप भोजन, शुद्ध भोजन, मर्यादित भोजन जो भी जिन्दरभान के आग्या है उसके अनुसरा भोजन लेजिएगा सुमधूर भोजन, सुपाच्च भोजन, मर्यादित भोजन जैनकुल को शुपा देने वाला जो भी भोजन है आप थाली में रखिये, सठरस भोजन रखिये खाईए, पेट भरके खाईए लेकिन आपका करतव यह है, कुछ बुद्धी से भी साधना की जाती है कुछ मनस्तितियों में भाव निर्मान करने पड़ते है एक ऐसी बुद्धी का निर्मान भगवान चाह रहे है कि तुम भोजन के बार बार जो भूक लगती है न तो मुझसे दुखी हो, भगवान तुमारे बुद्धी में वो दुख देखना चाहते है समझ मैं रहे है, भगवान हमारे दिमाग में दुख देखना चाहते है वो दुखी होके बैठे सुख में ना कोई आतेशय होते है न चमतकार होते है प्रसनता में मुस्कुराट में कभी आतिशे चमतकार नहीं होते चमतकार तभी उत्पन होए है जब सादक दुखी अवस्ता में बैटा है ये दुखी होना बहुत ज़रूरी है दुख के बिना मोक्षमार्ग है ही नहीं दुख लाने पड़ते हैं दुखों को आमंतरं करना पड़ता है लेकिन जूटे दुख नहीं सच्चे तो जिनिंदर्वान कहते हैं कि आप भोजन के दुख से दुखी तो हो जाओ आपको कभी दुख हुआ है कितनी प्यास लगती कितना भूख लगती कितना खाने के बारे में सोचता है कितनी खाने की कलपना करता है ये क्यूं चल रहा है मुझे में कब तक चलेगा मुझे में कभी इच्छा होती है इसे दुखी होने की इच्छा होती है नई खाने को नहीं मिला इसलिए माता दुखी होती है तुम्हार अपास भगवान हर देह ताकीु आएंगे भई खाने को नहींमिला ठीक से नहींमिला मैं आहर के लिए जाता हूँ ना मेरे हाथ में सारे बिंजन आते हैं मैं ले भी लेता हूँ हलवा भी ले लेता हूँ, पूडी भी ले लेता हूँ juice भी ले लेता हूँ, फल भी ले लेता हूँ रोटी मिलती है, दाल मिलती है सबजे लेता है, समत भाव से सब ले लेता हूँ मैं मना नहीं करता हूँ, पूछ को किसी को मना करता हूँ सब ले लेता हूँ लेकिन मैं बहुत दुखी हूँ ये मेरे प्रभू को मैं बहुत अच्छे से जाता चुका हूँ जब भी मैं वहां से आता हूँ मैं एक घंटा रोज हर सच्चे दुख में दुखी होकर करके जरूर बैठता हूँ कभी बीजी सेडूल रहता है तो मैं दस मिनिट ही सही रोज अपनी भूख की खुद करे खुद के बुद्द्धे से खाने लगा सुबह खा रहाँ, दोपर खा रहाँ, रात पी रहाँ ये भी कर रहाँ ये कब तक चले own मुझ में मुझ में भूख नहीं देखना चाहता मैं बिना भूख का जीवान अक्षय चुधारोग विनाश होते वे मैं खुद के अंदर देखना चाहता हूं तो भूक के दुख से दुखी हो जाओ भूका रहने के लिए नहीं कहाँ बगवान ने भूक के दुख से दुखी हो ना जो भूक के अन खाने के जो खयाल आते हैं उस खयालों से दुखी हो जाओ चुदारोग विनाशनाय के बाद कौन सा रही है मोहांदकार विनाशनाय दीपम निरोपामिती स्वा मोह रुपी अंदकार यह बहुत बड़ा विश्य है और जैसे ही मैं कोई व्यक्ति सादू सन्या से आते हैं आपको कहते हैं मोह के वशिवुत हो हम हराज हम पती माता पिता पुत्र घर जमीन जारात पर हमारा बहुत मोह है यह ऐसा आपका दिमाग आपको फिल्म दिखाता है लेकिन यह सब जूटी बात है सची बात यह है कि तुम खुद अपने अंदर के प्रतेक दुर्गुन से बहुत प्रेम करते हो बहुत मोह करते हो तुम्हें हर दुर्गुन अच्छा लगता है एक भी दुर्गुन तुझे बुरा नहीं लगता अपनी अंदर का एक भी दुर्गुन तुझे बुरा लगता है तो बताओ, ना बताओ एक भी दुर्गुन तुझे खुद बुरा नहीं लगता दूसरों को तेरे दुर्गुन बुरे लगता है, यह तुझे बता है देशे तुम कुसा करते तो उसको बुरा लगता है तुम डाटते तो उसको बुरा लगता है तुम गाली देते तो उसको बुरा लगता है लेकिन आप एक बार शांती से बैट करके देख लो एक बार आप शांती से पलट करके देख लो आप किसी की भी दुसरे विक्ति के मोहों में नहीं हो आपका अग्यानी मन आपको वो फिल्म दिखाता है और बार बार ये कहता है कि आरे मेरे पत्नी का मोह कैसे छूटेगा मेरे पुत्र का मोह कैसे छूटेगा मेरे माता पिता का मोह कैसे छूटेगा इसकारे क्रम के पुर्णियार्जक थे श्रीकेवलचंद जैन, राजीज जैन, एडवोकेट निर्मलकुमार जैन, सिविल इंजीनियर परक जैन, वास्तुविद एवं समस्त मिठ्या परिवार कटरा बाजार ललितपुर। क्या आप वास्तुशास्त्र के अनुसार अपने घर का काम कराना चाहते हैं? तो आज ही जुड़ जाईए सिविल इंजीनियर परक जैन, वास्तुविद से, जो अपने वास्तुग्यान से कराते हैं सारा काम, जैसे पुराने घर का वास्तु बिना तोड़ फोड़ कर सही किया स्थान महाकाली लाइन कट्रा बाजार ललितपुर तो देर किस बात की हर वास्तु से जुड़ी समस्या का निदान करेंगे सिविल इंजिनियर परख जैन वास्तुवेद संपर्क सूत्र 96308 45139